हेलो एवरीवन, नवरात्रि शुरू हो चुके हैं। आप सबको नवरात्रों की बहुत सारी शुभकामनाएं। आज मैं आपके लिए लाई हूँ नवरात्रों में खाई जाने वाली बहुत ही टेस्टी, चटपटी और हेल्दी मखाना चाट। इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर होता है, जिससे आपका पेट भरा भरा रहता है और जल्दी भूख भी नहीं लगती। मखाना चाट बनाने के लिए सबसे पहले मखानों को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मैंने एक बाउल मखाना लिया है। अब इसे मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे ताकि इसके अंदर का मॉइस्चर ख़त्म हो जाए और मखाने क्रंची हो जाए। आप इसे लगातार हिलाते रहें ताकि ये नीचे ना लगे। यदि आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव में एक से डेढ़ मिनट के लिए ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। मखानों को रोस्ट करते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब इसे चेक कर लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये आसानी से टूट रही है। मखाने अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और मखानों को कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। अब एक बाउल लेंगे, इसमें रोस्ट किए हुए मखाने डाल देंगे। साथ में डालेंगे बॉईल किए हुए आलू, टमाटर। कुछ लोग व्रत में टमाटर नहीं खाते तो वो लोग टमाटर ना डालें। मूंगफली की गिरियाँ, खीरा, अनार के दाने, वन टेबलस्पून बारीक कटी हरी मिर्च। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। हाफ टेबलस्पून नमक, वन फोर टेबलस्पून काला नमक, हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च, वन फोर टेबलस्पून काली मिर्च डाल देंगे। अब इसमें एक टेबलस्पून हरी चटनी, दो टेबलस्पून इमली की चटनी डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे। हरा धनिया डालने से चाट में बढ़िया फ्लेवर आता है। इस तरह की चाट काफ़ी टेस्टी और चटपटी बनती है। व्रत में आलू चाट भी बहुत टेस्टी लगती है। मैंने व्रत में खाई जाने वाली आलू चाट की रेसिपी यूट्यूब पर डाल रखी है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में डाल दूँगी। हमारी मखाना चाट तैयार है। अब इसे सर्विंग कप में डाल लेते हैं। थोड़ा थोड़ा सा मिक्सचर इस कप में डाल देंगे। आप इस चाट को सिर्फ व्रत में नहीं बल्कि बाकी के दिनों में भी बनाकर खा सकते हैं और इसमें और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं जो व्रत में नहीं खाते। शाम को आप मखाना चाट को Evening snack के तौर पर भी बना सकते हैं। ये चाट वेट लूज़ में काफ़ी हेल्प करती है। अब ऊपर से मूली के लच्छे, इमली की चटनी और हरी चटनी से डेकोरेट कर लेंगे। इस तरह से दूसरे कप में भी चाट को डाल देंगे। हमारी बढ़िया सी मखाना चाट बनकर तैयार है। तो इस नवरात्रि आप भी इसे बनाइए और अपने परिवार के साथ एंजॉय कीजिए। जय माता दी।